हेलो दोस्तों, Devotion Institute में आप सभी का स्वागत है। geometry का हमारा ये 15वां सेशन है। It's very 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 important. आज similarity को हम समाप्त करेंगे 15 बेहतरीन प्रश्नों के साथ, जिसमें से 8-10 क्वेश्चंस तो बहुत ही बारीक होंगे, बहुत अच्छे होंगे। मैं तभी तो कह रहा हूं, लेकिन इससे पहले जरूरी होना चाहिए कि आपको इसके कॉन्सेप्ट्स जो मैं ऑलरेडी पिछले सेशंस में बता चुका हूं वो पता होने चाहिए। आज ये हमारे advance maths का 50वां सेशन भी है, हाफ सेंचुरी। आपको मालूम है हर काम को अच्छे से करने के लिए टाइम तो लगता ही है। अभी तो geometry में करीब 20 सेशंस हमारे को और चाहिए। हम बात करेंगे उसके बाद mensuration की, हम बात करेंगे अलजेब्रा की और लेटर ऑन नंबर सिस्टम की। चलिए काम को शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 61, ये प्रश्न आपके cgl मेंस में पूछा गया प्रश्न है, हूबहू। सारे के सारे बच्चे ध्यान देंगे। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है? triangle ABC में D और E क्रमशः AB और AC पर स्थित बिंदु हैं। एक triangle बनाने की बात कर रहा है वो, तो बना लेते हैं हम लोग। और triangle क्या है बताइए? ABC। ABC की बात हो रही है। अगर हम यहां बात करें तो ABC में वो कह रहा है कि D और E AB और AC पर दो बिंदु हैं। आगे जरा नजर डालना, F और G BD और EC, BD और EC पर बिंदु हैं, यानी कि EC AB पर एक बिंदु और मिलने वाला है। जरा देखो, इसीलिए D और E को हम थोड़ा सा ऊपर बनाते हैं इस तरह से, D और E को इस तरह से बनाते हैं। आपने कहा सर इसने दो बिंदु बोले थे, मिलाया थोड़ी था। जरा नजर से देखो, अगर आपकी थोड़ी भी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आपकी नजर पैनी हो जाएगी। इसने नीचे कह रखा है कि DE और ये FG और BC तीनों पैरेलल हैं। अब देखो यहां पर D और E दो पॉइंट मिल गए। आगे उसने कहा F और G BD और EC पर, BD पर तो है F और EC पर, EC पर क्या है बताइए? G। ये दो पॉइंट और हैं और ये दो भी हम मिला देते हैं। और चूंकि उसने ये बता दिया कि DE, FG और BC ये तीनों पैरेलल हैं, अगर ये तीनों पैरेलल हैं तो फिर ये आप जानते हैं कि similarity की सारी प्रॉपर्टीज अप्लाई होंगी। अगर मैं आपसे एक बार बात करना चाहूं तो सारे के सारे बच्चे समझने की कोशिश कीजिएगा। यहां अगर मैं केवल आपसे केवल triangle ADE की बात करूं और मैं दूसरा AFG की बात करूं तो दोनों सिमिलर होंगे, और ADE की बात करूं ABC से तो भी सिमिलर होगा, और AFG की ABC से बात करूं तो भी सिमिलर होगा, क्योंकि ये ट्रांसवर्सल है, ये पैरेलल lines हैं तो ये कॉरस्पॉन्डिंग angles बराबर होंगे और ए तो सब में तीनों की तीनों ट्रायंगल्स में कॉमन है। सवाल क्या पूछा गया जरा देखिए, एडी और डीएफ का रेशो दिया है 2:3। एडी और डीएफ, ये एडी और डीएफ यहां से लेकर यहां तक ये रेशो दिया है 2:3। एडी और डीएफ का रेशो दिया है 2:3। आगे क्या बोला है, डीएफ और एफबी, डीएफ और एफबी ये वाला डीएफ दोनों में कॉमन है, ये रेशो दिया है 6:5, 6:5, 6 ऊपर है 5 नीचे है। डीएफ और क्या बताइए एफबी, इसका रेशो दिया है 6:5। अगर आप रेशो की बात छोटी सी भी समझते हैं तो आप जानते हैं कि डीएफ का रेशो एक ही प्रश्न में अलग अलग कैसे हो सकता है। तो आपको इसको सबसे पहले क्या बनाना पड़ेगा, समान बनाना पड़ेगा, एक समान बनाना पड़ेगा। और यहां तो बहुत ही आसान काम है क्योंकि डीएफ यहां पर 3 है और यहां पर 6 है, तो इसको दुगना करने से काम चल जाएगा। तो ये 4 और ये क्या बनेगा 6। तो अगर मैं बात करूं एडी, तो एडी का रेशो आता है 4 और डीएफ का रेशो आता है 6 और नीचे जो एफबी है इसका रेशो आता है 5। क्या मेरी बात को समझ पा रहे हैं? यहां पर आपको क्या दिया गया इसके आगे, उसने कहा कि क्वाड्रिलेटरल DEFG DEGF होना चाहिए, कोई बात नहीं, 378 सेंटीमीटर स्क्वायर है, ये वाला 378 सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो इसने आपसे क्या पूछा गया, FG FGCB ये वाला जो पार्ट है इसका एरिया क्या होना चाहिए, वो क्या होगा। एक बार हम जल्दी से कर लेते हैं और फिर मैं आप इसको एक दो कॉन्सेप्ट लेकर के बताता हूं, जरा जल्दी से देखिएगा। अगर मैं केवल ये वाला triangle देखूं तो इसका एरिया जो है रेशो में 16 आना चाहिए, 16 आना चाहिए। और ये वाला अगर मैं देखूं तो ये वाला 4 + 6 कितना होता है 10, और 10 का मतलब है ये वाला पूरा यानी कि AFG ये वाला पूरा कितना आना चाहिए बताइए, 100 आना चाहिए। और ये तीनों में शामिल करूं तो 15 और 15 का स्क्वायर कितना होता है 225, ये आना चाहिए, इसमें कोई डाउट नहीं है। ये जो 378 है ये 100 की वैल्यू तो पूरी है AFG की और ये इतना सा 16 है, तो 378 किसके बराबर है, डिफरेंस 84 के बराबर है। तो 84 के बराबर है कितना बताइए, 378। अगर हम यहां बात करें 14 से काटने की कोशिश करें, 28, 14 7 98 6, और अगर मैं बात करूं 3 से 2 13, अगर बात करें तो ये बनता है, जरा ध्यान दीजिएगा, 28 14 7 98 होता है और ये 14 6 84 होता है। 3 से काटें तो ये 3 9 27, सॉरी ये 2 है तो ये 4.5 आता है, यानी कि रेशो में एक की वैल्यू 4.5 आ रही है। अगर एक की वैल्यू 4.5 आ रही है तो मुझे ये जो चाहिए इसका रेशो चाहिए। अगर मैं बात करूं यहां पर ये पूरा 225 है और वो पूरा 100 है, तो ये जो डिफरेंस बचेगा रेशो में 125 बचेगा। एक की वैल्यू 4.5 है, 125 का 4 गुना 500 और 62.5 जोड़ दीजिएगा, 562.5 सेंटीमीटर स्क्वायर मेरा आंसर आना चाहिए। आपको और अच्छे से सिखाने के लिए जरा एक बार यहां देखिएगा बोर्ड पर, अपन कुछ बात कर लेते हैं ताकि कॉन्सेप्ट ये क्लियर हो। बहुत ज्यादा बार ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है और ये बहुत ज्यादा आसान प्रश्न है, केवल समझने की बात है। जरा बोर्ड पर ध्यान दीजिएगा, ये जो कॉरेस्पॉन्डिंग साइड से उनके रेशो दे रखे 4 6 5, ये दे रखा है 4, ये दे रखा है 6 और ये दे रखा है 5, और ये वाला दे रखा है 378 सेंटीमीटर स्क्वायर और ये वाला उसने पूछा है। यही तो बात है, बताइए, इतनी सी तो बात है। तो आप कॉन्सेप्ट को सीखने के लिए जरा इधर देखिएगा। अगर मैं आपसे पहली बात करूं, मेरे को 3 triangle नजर आ रहे हैं। पहला नजर आ रहा है ADE, इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। मैंने यहां क्यों नहीं समझाया, क्योंकि एक बार मैं चाहता था कि आपको एग्जाम में सीधा रेशो में उत्तर निकालना आ जाए। अब थोड़ा कॉन्सेप्ट को सीखना भी जरूरी है। ये पहला triangle है ADE। अगर मैं यहां बात करूं तो ये ADE और दूसरा जो triangle है, हालांकि ये ADE similar है AFG के, क्योंकि तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल से बराबर है, ए कॉमन है, और ये तीनों, एक ये वाला, दूसरा वाला और तीसरा वाला, तीनों ही आपस में क्या है बताइए, सिमिलर ट्रायंगल्स हैं। अगर मैं बात करूं दूसरा जो triangle है AFG, AFG, और जो तीसरा triangle है ABC, ABC, लेकिन यहां पर मैं बात करूं आपसे, ये सिमिलर तो है, इसमें कोई डाउट नहीं, लेकिन अगर ये triangle triangle के एरियाज की बात करता तो similarity का कोई फायदा था, लेकिन यहां पर ट्रायंगल्स की बात नहीं हो रही, बल्कि यहां पर क्वाड्रिलेटरल की बात हो रही है, ट्रेपेजियम की बात हो रही है। तो एक बात बताइए, ये वाला जो होगा कोरस्पॉन्डिंग साइड, ये वाला मैं केवल triangle की बात कर रहा हूं, ये वाला एरिया कितना होगा? आपको पता है कोरस्पॉन्डिंग साइड अगर 4 है तो एरिया का हमेशा फॉर्मूला स्क्वायर में चलता है, ये खूब बार बता रखा है। अगर मैं AFG की बात करूं तो 4 + 6 मुझे 10 लेना पड़ेगा, और ये 10 लेना पड़ेगा तो ये कितना बनेगा बताइए, 100 बनेगा रेशो के अंदर। और अगर ये 100 बनेगा और मुझे ABC लेना है तो 4 + 6 + 5 15 करना पड़ेगा, 15 का मतलब ये 225 बनेगा। क्या मेरी बात समझ पा रहे? आप एक बात बताइए, इस triangle ADE का ये है एरिया का रेशो और AFG का ये रेशो है। तो अगर इसमें से अगर आप खुद सोच के देखिए, पहला कॉन्सेप्ट, अगर मैं triangle AFG में से अगर ये triangle ADE घटा दूंगा तो मेरे पास यही तो बचेगा क्वाड्रिलेटरल, क्या DEF DEGF। क्या मेरी बात को समझ पा रहे हैं? यही तो बचेगा मेरे पास। और आपको पता है इसका रेशो 100 है, इसका रेशो 16 है, तो 100 में से अगर 16 घटाए तो रेशो में 84 बचता है, और 84 की वैल्यू कितनी दी वो बताओ, 378 सेंटीमीटर स्क्वायर। अभी मैंने 14 से काटा था और ये कट पिट कर एक किसके बराबर आ गया था, 4.5 सेंटीमीटर के। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं? सेंटीमीटर स्क्वायर क्योंकि एरिया है। अब असली काम क्या है, ये वाला एरिया निकालना। तो एक बात बताइए, पूरा triangle है ABC, उसका एरिया आता है रेशियो में 225, और ये जो AFG है इसका एरिया आता है 100। तो अगर इस पूरे में से अगर मैं ये वाला घटा दूंगा इतना, तो यही तो बचेगा मेरे पास। तो ये जो मेरा क्वाड्रिलेटरल बच गया FGCB, इसका रेशो क्या बनेगा, पूरे 225 में से अगर मैं 100 घटा दूं तो 125 बनेगा रेशो। और रेशो में एक की वैल्यू क्या है, 4.5। पहले 4 से मल्टीप्लाई करो तो 500 आ जाएगा, फिर आधा और ले लो 62.5, तो 562.5 सेंटीमीटर स्क्वायर ये आपका आंसर होगा। क्या मेरी बात को समझ पा रहे हैं? अगले प्रश्न पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 62। ये भी आपके, मैंने क्या ना आज सारे के सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं। हो सकता है कोई सीडीएस में आए क्वेश्चन हो, कोई cgl मेंस का हो, कोई प्री का हो, कोई और किसी एग्जाम का हो, लेकिन हर प्रश्न एग्जाम से पूछा गया है। एक बेहतरीन प्रश्न बोर्ड पर ध्यान दीजिएगा। दिए गए चित्र में क्या इंफॉर्मेशन दी है वो देखिए। भुजा AB पर, ये AB है और ये C, ये चित्र बनाकर मिला है हमारे को एग्जाम में। AB पर बिंदु E इस प्रकार है, ये AB है साइड नीचे वाली, triangle है ABC, कि AE और EB 5:7 में है। तो ये AE यहां से और इसके आगे वाला EB, ये वाला पार्ट, अगर मैं इसकी बात करूं ध्यान दीजिएगा, तो ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये दोनों किस अनुपात में है, 5:7 में। ये इंफॉर्मेशन दिए, पूरी AB आ गया क्योंकि AE और EB पूरी AB line आ गई 5:7 में। आगे जरा इंपॉर्टेंट लाइन है वो देखिएगा, EF AC के पैरेलल है। तो EF, EF का मतलब हो गया ये वाली दो लाइनें, EF और AC, ये दो लाइनें हो गई ना, ये दोनों पैरेलल हैं। EF और AC दोनों पैरेलल हैं। और जैसे ही कोई चीज पैरेलल नजर आती है हम similarity ढूंढ लेते हैं। जरा आगे जरा देखिए प्रश्न में और क्या दिया है और फिर पूछा क्या है। DF और CE भी पैरेलल है। DF, DF ये रहा, CE ये रहा, ये दोनों भी पैरेलल है। तो ये मैं कलर चेंज कर देता हूं, जरा ध्यान दीजिएगा। ये DF और CE ये भी पैरेलल है। तो इसने कहा कि ये दोनों येलो येलो वाली पैरेलल है और ये दोनों ग्रीन ग्रीन वाली भी पैरेलल है, ये भी पैरेलल है और ये भी पैरेलल है। अब आपसे पूछा क्या है वो जरा देखते हैं। AE और ED, AE और ED का मान पूछा है उसने, रेशो में ही पूछा है। What is the ratio, what is the ratio of AE? मान का मतलब यहां रेशो ही है, क्योंकि यहां पर एक्चुअल में तो कोई इंफॉर्मेशन दी नहीं है भाई। सेंटीमीटर मीटर में अगर एक्चुअल में कोई इंफॉर्मेशन दी नहीं है तो फिर हम एक्चुअल में निकालेंगे कहां से? रेशो में दिया है तो हम तो रेशो में निकाल सकते हैं। अब सारे बच्चे ध्यान देंगे, अगर आप चाहें तो इसको बहुत कम टाइम में कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं वो सब ध्यान देंगे। देखो एक बात बताओ मेरे को, सारे बच्चे एक बार पूरा triangle देखिएगा। अगर पूरा triangle देखते हैं आप, पूरा triangle देखने का मतलब है पूरा ABC। अगर आप पूरा triangle देखते हैं ABC, तो आपको इसमें कौन सी दो लाइन पैरेलल नजर आती हैं? अगर आप ढंग से देखते हैं तो बिना किसी रिटर्न वर्क के आंसर नजर आ सकता है। अब समझने की जरूरत तो पड़ेगी पड़ेगी। इस ABC में ये जो येलो में है ये पैरेलल lines हैं, और अगर ये दोनों पैरेलल lines हैं तो आप देखिए कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशो 5:7 है। तो आप ये जानते हैं बहुत अच्छे से कि अगर ये 5:7 है, ढंग से सुनिएगा, कौन 5:7 है? AE और EB, तो फिर CF और FB भी 5:7 में होने चाहिए। तो ये वाले दोनों भी 5:7 में होने चाहिए। अब जरा ढंग से मेरी बात सुनिएगा, अटेंशन दीजिएगा। अगर कोई मुझसे ये बोले, मैं आपको एक लाइन और ऐड करके बताता हूं। मैंने triangle कौन सा लिया? ABC। तो ABC में अगर मैंने ये कहा AE और EB 5:7 में, तो ये भी 5:7 में। तो मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं कि EF और AC ये किस अनुपात में होंगे? तो इनको आप 5:7 में नहीं बोल सकते, इनको आप 5:12 में बोलेंगे। ये मैं बार बार याद दिलाता हूं आपको, है या नहीं? ये 5 अनुपात किसमें होंगे? 12 में होंगे, क्योंकि इनका क्या चलेगा? BC पूरा, BA पूरा, तो CA पूरा, ऐसी बात चलेगी साइड्स में, जो मैं पहले भी कई बार बता चुका हूं।
हमारी नजर बहुत पैनी होनी चाहिए। वो पैनी क्या होनी चाहिए, मैं आपको सिर्फ सिखाने के लिए बता रहा था इन दोनों के बारे में। इन दोनों के बारे में मेरे को दिमाग लगाने की क्यों जरूरत नहीं है, क्योंकि मेरा सवाल इसके बारे में है ही नहीं। मेरा सवाल तो इसी लाइन के बारे में है। केवल AE और ED पूछा है उसने, AE और ED पूछा है, तो आप इसके लिए क्या करें, कुछ करने की कोशिश करें। तो आप सारे के सारे बच्चे ध्यान दीजिएगा, अटेंशन दीजिएगा। अब ये तो मैंने आपको सिखा दिया कि ये एक triangle था ABC, ये दोनों पैरेलल हैं, तो ये 5:7 में, तो ये भी 5:7 में। अब आगे जरा देखो, हमें मतलब एक्चुअली में AE और EB से नहीं, AE और ED से है। तो AE और ED से है तो मुझे कुछ ऐसा चाहिए कि ये वाला मिल जाए, ये रेशो मिल जाए। तो इसके लिए क्या करूं, जरा ध्यान दीजिएगा। क्या आप एक triangle और देख पा रहे हैं? कौन सा? BCE, क्योंकि BCE देखते हैं तो इसमें भी आपको ये दो लाइन पैरेलल नजर आती है। BCE अगर मैं आपको दिखाना चाहूं तो ये तो हो गया आपका BC और E कुछ इस तरह से है, है कि नहीं बताइए, कुछ ऐसा है BCE और BCE, और जो पैरेलल लाइन नजर आ रही है वो क्या आ रही है, बीच में कहीं F है, F और D भी मिलता है, ये F और D भी मिलता है, बताइए ऐसा ही तो है। ये BCE, BCE क्यों मैंने लिया, क्योंकि पैरेलल लाइन सी नजर आ रही है, ये इसका बेस हो गया, CE क्या हो गया, बेस हो गया, और ये दोनों lines आपस में क्या बताइए, पैरेलल है। और ये अगर पैरेलल है और ये triangle बन गया तो ये 5:7 में है, अगर ये 5:7 में है तो ये भी 5:7 में होना चाहिए, और ये भी अगर 5:7 में होना चाहिए तो कौन सा, अगर मैं यहां बात करूं तो ये, अब ये triangle किसकी बात हो रही है, triangle BCE की बात हो रही है, BCE की बात हो रही है, जिसके अंदर ये बेस लाइन है, CE के पैरेलल है FD। तो अगर ये 5:7 है तो ये भी 5 अनुपात क्या होगा, 7 होगा। अब जरा ध्यान देंगे सारे के सारे बच्चे, अब ये तो ठीक है 5:7 है, लेकिन तकलीफ क्या है कि मेरे को ये पूरा पता है, मेरे को ये पूरा पता है रेशो में कितना है, ये पूरा की पूरा उसने पहले ही बता रखा था। AE और EB, AE और EB उसने 5 और 7 बता रखा था, तो ये पूरा 7 है रेशो में और ये पूरा 5 है। और अब इसी 7 को दोबारा बांटना है 5 और 7 में, तो आपको AE तो रेशो में, अगर वो AE का ED से पूछता है तो AE तो 5 था तो 5 ही रहेगा, लेकिन ये ED की बात करूं तो जो 7 है 7 वो बटेगा 5:7 में, यानी कि 5/12 में बटेगा। रेशो निकाल रहे हैं तो कम कीजिए, काट दीजिए, 12 को इधर ले आइए तो आंसर होगा 12:7, 12:7, यानी कि option number B is the right answer.
क्या आप लोग मेरी बात को समझ पा रहे हैं? That's very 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 important question and very easy question. आपको सिर्फ ये देखने की कोशिश करनी है कि अगर कोई पैरेलल lines है तो similarity कहां लगती है, और मैं आपको सलाह ही दे सकता हूं, बाकी तो डेमोक्रेसी है, चलेगी तो आपकी खुद की। आप पुराने सेशंस अगर देखे बिना सीधे प्रश्नों पर आते हैं तो कोई फायदा ही नहीं मिलता, क्योंकि आपको कॉन्सेप्ट तो पता ही नहीं है। क्वेश्चन जरा 63 पर आइएगा। एक आसान प्रश्न है, अगर मैं देखूं यहां पर क्या बोल रहा है कि दिए गए चित्र में डीई पैरेलल है बीसी के। अगर डीई पैरेलल है बीसी के तो हमारी कौन सी थ्योरम लगी बताइए? हम बीपीटी लगाएंगे। कौन सी लगाएंगे? बीपीटी लगाएंगे। मिड पॉइंट क्यों नहीं लगाएंगे? मिड पॉइंट थोड़ी बताया उसने। अगर मिड पॉइंट ही बता देता, अगर मिड पॉइंट ही बता देता डी और ई को, तो फिर ये बताने की जरूरत थोड़ी थी कि पैरेलल है, वो तो हम ही समझ जाते फिर। अब जरा देखिए आगे क्या बात हो रही है। उसने कहा एडी और बीडी 3:5 में, ये एडी और डीबी, एडी और बीडी 3:5 में, तो समझने की आगे सवाल क्या बोला, एसी उसने दिया, एसी पूरा दे दिया उसने 4.8, तो क्या पूछा आपसे? एई पूछा है। ये इतना सा पूछा है तो बहुत ज्यादा आसान सवाल है। ये 8 है, अगर ये 3:5 है तो ये भी 3:5 होना चाहिए, क्योंकि अगर ये पैरेलल है तो 3 और 5 8 होता है, और 8 का मतलब पूरा 4.8 है, 8 6 48, 1 का मतलब 0.6 है, तो 3 का मतलब 6 3 18, 1.8, यानी कि option number D is the right answer. क्या बात को समझ पा रहे हैं? बस समझने की बात एक और इंपॉर्टेंट थी, वो मैं आपको बताना चाहता हूं। वो ये बताना चाहता हूं, इसमें अच्छा सवाल क्या बन सकता था। ये तो बहुत आसान सवाल था, लेकिन ये आया हुआ क्वेश्चन है PYQ, इसलिए मैंने लिया है। जरा देखिए, हर तरह के सवाल है। अच्छा सवाल ये बन सकता था कि वो आपको डीई दे देता, वो आपको डीई दे देता, जैसे सपोज आपको ये दे देता, मान लो ये 1.8 दे देता मान लो, और ये आपसे पूछ लेता बीसी, तो याद रखना यहां पर आप गलती से भी 3 और 5 नहीं कर सकते थे, या आप 3 और क्या करते, 8 करते। समझना, 3 का मतलब 1.8 होता तो 1 का मतलब क्या होता 0.6, तो 8 का मतलब क्या होता 8 6 48। क्या मेरी बात को समझ पा रहे हैं? और वही देख लो 4.8 यहां पर बैठता है। दूसरी चीज अगर देखा जाए, समझने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि यहां पर उसने ऑलरेडी एसी दे रखा पूरा, तो यहां पर इसीलिए इस सवाल का तुक नहीं बन रहा था यहां पर, क्योंकि ये अवेलेबल है तो ये भी वही होगा और ये भी वही होगा। रेशो वाइज में कैसे होगा? रेशो वाइज में अब यहां पर ये 1.8 की जगह कुछ और देता, मैंने गलती से 1.8 ले लिया तो आंसर वही निकल गया, वरना ये 1.8 की जगह कुछ और लिया जा सकता है। एक चीज समझनी है, ध्यान से सुन लीजिएगा, अटेंशन दीजिएगा। कुछ बच्चों के दिमाग में अब भी आ गया होगा सर ये कोई सवाल थोड़ी बनता बीसी, ये तो हमें पहले ही पता है। अरे नहीं भाई, ये गलती से 1.8 ले लिया मैंने, ये 1.8 नहीं, ये मैं 3 भी ले सकता हूं। अगर ये मैं 3 लूंगा तो ये आंसर 8 आएगा। मेरी बात समझ पा रहे हैं? ये रेशो सेम होते हैं, साइज सेम थोड़ी होती है।
बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम हमें रेशोज के बारे में जानकारी देती है, साइज सेम नहीं होती। similarity में कभी भी हम ये दावा नहीं करते कि साइज सारी सेम है, नहीं, रेशो सेम है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, प्रश्न संख्या 64। देखिए उसने दो triangle ABC और PQR की बात की और एरिया उनका बताया 49 और 225 में। हम सीधा निकाल लेते हैं रूट करके 7 और 15, यानी कि दोनों ट्रायंगल्स में साइड 7:15 में होंगी। Medians, angle bisector, altitude, in radius, circum radius, perimeter, सब कुछ 7:15 में होगा। यह बात आपको समझ में आनी चाहिए। उसने AB के बारे में जानकारी दी, AC भी दी और BC भी दी इन सेंटीमीटर। तो उसने PR पूछा हमसे, PR पूछा उसने हमसे। एक बार देखिएगा, PR का मतलब है कि PR हम ऐसे कंपेयर करेंगे, PR को हम ऐसे कंपेयर करेंगे जैसे हम AC को कंपेयर करेंगे, जैसे हम AC को कंपेयर करेंगे। तो अगर हमें यह चाहिए तो AC जैसा है, AC जैसा है वैसा ही PR होना चाहिए, AC जैसा है वैसा ही PR होना चाहिए। और यहां अगर मैं बात करूं आपसे, AC की वैल्यू n दी हुई है, AC की वैल्यू क्या दी हुई है, n दी हुई है। तो जैसा यहां पर AC है वैसा ही वहां पर PR होना चाहिए, मैंने आपको सिखा रखा है similarity में। और ये जो AC और PR है इनके रेशो क्या बनेंगे, 7 और 15, तो बराबर 7/15 होना चाहिए। आपसे PR पूछा गया है तो आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, 15 मल्टीप्लाई n और PR निकालना है तो 7 से डिवाइड कर दीजिए, तो 15n/7, 15n/7, option number D is the right answer. उम्मीद करता हूं इसमें कोई खास बात नहीं थी, ड्रॉ करने जैसी कोई बात नहीं है। अगर आप ड्रॉ करेंगे तो भी वही आएगा, लेकिन आपको बताया ना, AB का कंपैरिजन PQ से करेंगे, BC का QR से करेंगे और AC का PR से करेंगे। प्रश्न संख्या 65 पर चलते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। 65 नंबर क्वेश्चन, एक triangle दिया PQR, PQR और QR पर एक बिंदु S है, इस तरह से है कि ये एंगल है तो बनाना पड़ेगा, एक बार जरा देखो। एक triangle PQR, जरा ध्यान दीजिएगा, ये उसने बोला PQR और इसने ये आगे बोला कि QR पर एक बिंदु S, QR पर एक बिंदु S है, अब कहां है ये हमारे को पता नहीं है, लेकिन उसके आगे उसने बोला कि S जो बनेगा PSR, PSR। आप एक काम करें, कोई एक बिंदु बना लीजिए क्योंकि एक एंगल बनाना है हमारे को, तो S कहीं भी बना लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसने कहा कि इस जो QR है इस पर एक बिंदु S है, वो रहा S, ये रहा। इस तरह की एंगल PSR, P को मैं मिलाता हूं S से और ये R, ये एंगल हो गया PSR। PSR किसके बराबर है, QRP के।
PSR, ये जो PSR है, PSR QPR के, QPR अलग अलग दे रखा है, QRP QPR, PSR, इसका इंग्लिश वर्जन मान लेते हैं अपन QPR, इसको PR कर दीजिए, दोनों में अलग अलग है, कोई भी एक रख सकते हैं अपन, कोई दिक्कत नहीं है। कभी ऐसी कोई प्रिंटिंग मिस्टेक्स एग्जाम्स में भी आती हैं तो इंग्लिश वर्जन प्रायोरिटी पर है, कहीं गलती हो गई टाइपिंग में कोई बात नहीं, आप समझिए। QPR, तो इसने कहा कि PSR किसके बराबर है, QPR के बराबर है। आपको मैं ये बताना चाहता हूं कि ये जो एंगल है पूरा, ये वाला QPR पूरा P आ जाएगा, ये किसके बराबर है, PSR के। आपको मैं बताने के लिए ये बता रहा हूं सिर्फ कि अगर ये पूरा की पूरा थीटा है, ये पूरा क्या है बताइए, थीटा है, तो ये अकेला क्या है बताइए, थीटा है, क्योंकि जो QPR है, जो QPR है वही PSR है। आगे बात करते हैं, PR बराबर 15 सेंटीमीटर। हम क्या है, क्या देखते हैं, आपको मैंने कई बार बोला है कि अगर कोई एक triangle में दूसरा triangle बनता नजर आ रहा है और कोई एक triangle कोई एंगल सेम मिल रहा है तो वहां पर आपको similarity देखने को मिलेगी मिलेगी। आगे जरा देखो क्या बोल रहा है, PR 15 centimetre है, तो PR ये रहा PR, वो 15 सेंटीमीटर है, ठीक है। QR, ये पूरा QR 20 centimetre है, पूरा QR क्या है बताइए, 20 सेंटीमीटर है। पूछा क्या है, SR की लंबाई, तो ये वाली जो SR है ये इसकी लंबाई उसको चाहिए, SR इसकी लंबाई चाहिए। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, आप सोच समझ के जवाब दीजिएगा। एक triangle यहां पर मैं आपको ऐसा बोलता हूं PQR, और दूसरा triangle मैं अगर आपके सामने बोलता हूं PSR, PSR, आप सोच समझ के ये बताइएगा कि क्या ये triangle PQR, इसकी तो बात करूंगा नहीं क्योंकि यहां तो मेरे को एंगल ही नहीं पता ना, तो एंगल इसका पता है, तो या तो मैं इसकी बात कर सकता हूं या मैं पूरे की बात कर सकता हूं। तो PQR और PSR, video को पॉज कर दीजिए एक बार और सोचिए समझिए एक बार के लिए, और ये मुझे बताइए पहले कि ये सिमिलर ट्रायंगल्स हैं क्या। अगर ये सिमिलर ट्रायंगल्स हैं तभी उत्तर आ पाएगा। अब सिमिलर कैसे हैं, तो एक बार मेरे कहने से वीडियो को पॉज करके खुद से करने की कोशिश कीजिए। जरा देखिए सिमिलर ट्रायंगल्स क्यों हैं। एक बात बताइए, इस में आखिरी में आर है और इसमें भी आखिरी में आर है। देखो जरा ध्यान से, अटेंशन दो, दोनों में आखिरी में आर है तो ये आर जो है वो दोनों में कॉमन है। अगर मैं इसको फाई मान लेता हूं तो इस केवल PSR में भी एंगल are phi है और PQR में भी एंगल are phi है, तो दोनों में ये वाला एंगल बराबर है। इसी तरह से इसमें PQR में एंगल P और PSR में एंगल S ये आपस में बराबर है। क्या मेरी बात समझ पा रहे? तो यहां दोनों में क्या हो रहा है, एंगल are जो है वो कॉमन है, एंगल are जो है वो क्या है बताइए, कॉमन है। और यहां जो एंगल P है, इस बड़े वाले में जो एंगल P है और छोटे वाले में जो एंगल S है वो आपस में बराबर है। आपको अच्छे से पता होना ही चाहिए कि अगर दो एंगल भी बराबर हो, अगर दो एंगल भी बराबर हो तो तीसरा तो अपने आप बराबर हो जाता है। तो अगर दो एंगल भी बराबर है, मैंने आपको तीन कंडीशन सिखा रखी है, तो फिर ये सिमिलर triangle हो गया। अच्छा, तीसरा कौन सा बचा वैसे? अगर ये छोटे वाले triangle में PSR में मैं सिखाने के लिहाज से आपसे हर बात करता हूं छोटी छोटी, एग्जाम में तो ये तुरंत हो जाता बस 10 सेकंड के अंदर, सही बता रहा हूं, आप प्रैक्टिस करेंगे तो, लेकिन सिखाने के लिए जरूरी है। अगर छोटे वाले में ये थीटा है और ये फाई है, तो मैं इस वाले को, क्योंकि PSR की बात है, तो केवल इस वाले को, यहां सिर्फ इस वाले को मैं क्या मान लेता हूं, मान लीजिए मैं इसको बीटा मान लेता हूं, तो ये हो गया ऐसा। इस बड़े वाले में ये फाई है और ये पूरा थीटा है, तो मैं इसे बीटा मान लेता हूं। तो ये क्या हो गया बताइए, मेरे को सिमिलर ट्रायंगल्स नजर आ रहे हैं। अब आपको मैंने कई बार कहा, अनेकों बार समझाया कि सिमिलर ट्रायंगल्स अगर मिल जाते हैं तो कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशो एक समान होता है। लेकिन समझदारी इसमें नहीं है कि आप जो इंफॉर्मेशन देखें उसको करने बैठ जाएं। समझदारी इसमें है कि कोई भी एक एंगल के सामने दोनों ट्रायंगल्स में अगर आपको साइड नजर आ जाए तो मजा आ जाएगा। कोई भी एक एंगल यानी कि वर्टेक्स के सामने दोनों ही ट्रायंगल्स में साइड नजर आ जाए साइज में, तो क्या मजा आ जाएगा भाई। तो अगर आपको साइज नजर आ जाएगी दोनों साइड्स की तो रेशो पता लग जाएगा। और कोई भी दो कॉरेस्पॉन्डिंग हाइट्स का या इन रेडियस का, सरकम रेडियस का, साइड्स का, क्योंकि 99% केसेस में तो साइड से मिलती है, अगर रेशो मालूम चल गया तो काम ही खत्म हो गया। अब दिमाग लगाओ, पूछा क्या है। मैं तो ये हमेशा इस पे दिमाग लगाता हूं कि पूछा क्या है। SR पूछा है, क्या ये SR बड़े वाले triangle का पार्ट है कि छोटे वाले triangle का पार्ट है? छोटे वाले triangle का पार्ट है। तो SR मुझे चाहिए, तो SR किसके सामने है? इस बीटा के सामने है। अब पहले छोटे से शुरुआत की है तो आगे तक छोटे से ही करना, छोटा फिर बड़ा triangle, छोटा बड़ा, ताकि लिखने में गलती नहीं हो। तो आप देखिए इस बीटा के सामने SR आ जाएगा।
जो भी होगा, लेकिन उस बड़े वाले में बीटा कहां है? ये रहा बीटा। इस बीटा के सामने, इस बीटा के सामने पूरा क्या आएगा? ये 15 आएगा। बताइए 15 सेंटीमीटर आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। अब मुझे क्या चाहिए? एसआर की तो वैल्यू चाहिए मुझे। अब मुझे कोई और, भाई मैंने क्या किया, बीटा के सामने तो देख लिया, अब बाकी दो एंगल भी तो बच रहे हैं ना, तो कोई एक एंगल के सामने तो वो देगा ही देगा। अगर मैं बीटा की बात करूं तो मैं कर चुका, अगर मैं थीटा की बात करूं तो थीटा की बात करूं तो मैं कर नहीं सकता। कर सकता हूं, बिल्कुल कर सकता हूं थीटा की, क्योंकि थीटा के सामने छोटे वाले में थीटा के सामने 15 है, छोटे वाले में थीटा के सामने 15 है, और बड़े वाले में थीटा के सामने क्या है बताइए? 20 है। अगर मान लीजिए मैं फाई की बात करता तो छोटे वाले में फाई के सामने कितना है मुझे पता नहीं, और इस वाले में फाई के सामने कितना है मुझे वो भी पता नहीं, तो मैं उस एंगल की बात ही नहीं कर पाऊंगा। सारे के सारे बच्चे समझने की कोशिश कीजिएगा। अब मैं इसको दो तरह से करवा सकता हूं। पहला तरीका यह तरीका रहा, दूसरा तरीका मैं इस तरीके के पक्ष में कम रहता हूं, सच बताऊं नहीं रहता। मैं क्या चाहता हूं, आप ढंग से सुनिएगा, मजा आएगा आपको similarity के अंदर। मैं सिर्फ ये चाहता हूं कि मुझे इससे मतलब ही नहीं कि क्या पूछा है, मुझे सिर्फ इससे मतलब है कि जो दो triangle सिमिलर हैं उसमें कोई भी दो कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का मुझे इंफॉर्मेशन दे दीजिएगा। उससे क्या होगा, उससे मुझे रेशो पता लग जाएगा, और रेशो अगर पता लग जाएगा तो बाकी जो मुझसे पूछा है वो मैं निकाल ही लूंगा। जैसे देखो, अगर मैं इस थीटा के सामने देखता हूं तो थीटा के सामने ये 20 है और इस थीटा के सामने 15 है, तो छोटे वाले में 15 और बड़े वाले में 20, तो छोटे वाले की हर कोरस्पॉन्डिंग साइड अगर 3 आएगी तो बड़े वाले की 4 आएगी। अगर छोटे वाले में मीडियन 9 आएगी तो बड़े वाले में 12 आएगी। क्यों? क्योंकि ये कोरस्पॉन्डिंग चलेगा हमेशा। तो मुझे पता लग गया कि ये 3:4 है, तो छोटे वाले में हर चीज 3 होगी तो बड़े वाले में 4 होगी। बड़े वाले में ये 15 है तो इसकी कोरस्पॉन्डिंग एसआर क्या होगी, ये 4 के बराबर है। तो 4 से आप डिवाइड करेंगे और 3 से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 45 में 4 से कीजिएगा तो 11.25 आएगा, 11.25, option number B is the right answer. और बच्चों की तरह करना चाहते हैं कि हमें पास थोड़ी होना है, खाली फॉर्मेलिटी करनी है, तो लिखते रहो सारे फॉर्मूले। 15 को 15 से करो 225 और 225 में 20 का भाग लगाओ तो भी आंसर तो वही आने वाला है 11.25। उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा आपको। अगर एक triangle के अंदर दूसरा triangle नजर आता है तो आपको similarity ही ढूंढने की कोशिश करनी है यहां पर। नेक्स्ट 66 नंबर पे आइए, जरा ध्यान दीजिएगा।
क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये कई बार एग्जाम आया हुआ क्वेश्चन है, हालांकि बिल्कुल आसान है। उसने कहा two sides of a triangle are proportional then the triangle is, सारी बातचीत हो रही है हमारी similarity की। अगर कोई भी दो साइड्स आपको सेम प्रपोर्शन में मिले, अनुपातिक रूप से समान हो, तो आपको मालूम है बहुत अच्छे से कि उसे हम क्या कहते हैं, सिमिलर ट्रायंगल्स बोलते हैं। प्रश्न संख्या 67, जरा ध्यान दीजिएगा, ये आपके cgl मेंस में पूछा हुआ प्रश्न है। triangle एबीसी में एबी और एसी पर क्रमशः डी और ई बिंदु इस प्रकार है कि एडी मल्टीप्लाई एसी बराबर है एबी मल्टीप्लाई एई के, और आगे कुछ angles की इंफॉर्मेशन भी दी गई है। एक ही triangle है, उसी की बात है, जरा ध्यान देंगे सारे के सारे स्टूडेंट्स। इसने क्या कहा, एबीसी मेंस में पूछा प्रश्न, इसमें कुछ है ही नहीं, बहुत आसान है। उसने कहा एबी और एसी पर डी और ई बिंदु, एक बिंदु डी है और एक बिंदु ई है। एबी और एसी पर बिंदु डी और ई इस प्रकार है कि एडी मल्टीप्लाई एसी बराबर है एबी मल्टीप्लाई एई। ये मल्टीप्लाई जो है इसको देखते हैं अपन बाद में, एक बार जरा आगे पढ़ते हैं एक बार। उसने कहा ADE बराबर है समथिंग ADE, तो ये लाइन तो मुझे मिलानी ही पड़ेगी ना, उसके बिना ADE कैसे आएगा। तो ADE किसके बराबर है, ACB plus 30 degree. और क्या इंफॉर्मेशन दी है, ABC 78 degree दिया हुआ है, ABC 78 degree दिया। मुझे एक बात बताइए, मुझे आप इतनी सी जानकारी दे दीजिए कि यहां पर जो एक triangle आपको दिख रहा है ADE और दूसरा जो दिख रहा है बड़ा वाला ABC, क्या वो दोनों सिमिलर नहीं है? अपन इतने दिनों से पढ़ रहे हैं, ये दोनों कॉरस्पॉन्डिंग angles हैं, ये दोनों भी कॉरस्पॉन्डिंग angles हैं, और एंगल ए इन दोनों में क्या है, कॉमन है। तो ये दोनों के दोनों सिमिलर ट्रायंगल्स हैं। similarity अप्लाई कीजिए, कुछ नहीं करना इसके अंदर। अगर ये 78 है तो ये भी 78 होना चाहिए, बताइए, क्योंकि दोनों कॉरस्पॉन्डिंग angles हैं। अच्छा, इसने क्या कहा, ADE, ये ADE कितना है, ACB में 30 जोड़ने से आएगा, ACB में 30 जोड़ने से आएगा, यानी ACB में 30 जोड़ने से ये आता है, तो इसमें से 30 घटाने से ये आता है, तो 30 घटाएंगे तो 48 आ जाएगा। बताइए आएगा कि नहीं आएगा, क्योंकि ये कितना है, ACB में 30 जोड़ने से ये आएगा और ये मेरे पास ऑलरेडी मौजूद है, तो फिर इसमें से 30 घटाने से ये आना चाहिए। अब इसने पूछा क्या है, एंगल ए पूछा है। ABC में ये मुझे पता है 11 126, ये एंगल बी और सी का टोटल 126 है, 180 होता है, 180 में से घटा दीजिए, 54 आंसर है, ऑप्शन नंबर डी।
ये जो इंफॉर्मेशन दी इसने AD multiply AC बराबर AB multiply AE, ये मेंस के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है और ये इंफॉर्मेशन पहले दी है। क्यों दी है पहले? ताकि बच्चा इसमें उलझ जाए, फंस जाए, जबकि इसकी कोई जरूरत ही नहीं है। आपको क्लियर कट बोला ये 78 है, ये इसने दिया है, ये हमने निकाल दिया। ये उसने बोला कि ये वाला जो है ADE वो ACB से 30 ज्यादा है, तो ये 30 ज्यादा है तो ये 30 कम होगा। एंगल B मिल गया, एंगल C मिल गया, तो बचा एंगल A, और एंगल A कैसे आ जाएगा? 180 में से आप इन दोनों को घटा दीजिए, आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन 68 पर आते हैं। क्या बोला है? DE parallel है BC के, तो ये DE जो है वो पैरेलल किसके बताइए? BC के। और उसने कहा AD 2 centimetre है, ये AD जो है वो 2 सेंटीमीटर है और AB 10 centimetre है, AB 10 centimetre है। आगे क्या बोला? DE 5 centimetre है, तो उसने पूछा आपसे BC कितना होना चाहिए? 1:5 तो 25 आंसर होना चाहिए, 25। आपको बता रखा है मैंने कि जो AD का रिश्ता AB से है, आज मैं बता दिया, AE का जो रिलेशन AC से है वही DE का किससे होगा बताइए? BC से। तो ये 2 है और ये 10 है, यानी 1:5, 1:5, तो 1:5, तो 5 का 5 गुना 25 आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 69, ध्यान दीजिएगा, आपके मेंस में आया हुआ क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है जरा ध्यान दीजिएगा। इसने आपको कहा in triangle ABC AB equal to AC, अगर AB और AC बराबर हैं तो मुझसे यह समझ में आ गया कि आइसोसेलेस triangle है और इसमें दो angles नीचे वाले बराबर होने चाहिए, और AD जो है is perpendicular to BC at point D। जरा ध्यान दीजिएगा सब लोग, एक triangle बोला उसने ABC और इसमें उसने हमें यह जानकारी दी कि AB और AC आपस में बराबर है, तो जितना ये AB है उतना ही AC है। अगर ये दोनों बराबर हैं तो मुझे ये समझ में आता है कि ये दोनों एंगल भी बराबर होने चाहिए। अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा ही होना चाहिए, क्योंकि अगर दो साइड्स हैं तो दोनों के बीच के सामने वाले दोनों angles बराबर होते हैं, ये आपको पता भी है। आगे क्या कहा, AD is perpendicular, AD perpendicular to BC at point D, तो AD perpendicular है किस पर बताइए, BC पर परपेंडिकुलर है, तो मतलब ये 90 डिग्री आपको दिख रहा है सामने, ये 90 डिग्री। आगे क्या बोल रहा है, हम पूरा पढ़ें उसके बाद करें, उससे ज्यादा मुनासिब है पढ़ते जाएं और साथ के साथ इसको आगे बनाते चले जाएं। आप जितनी जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना जल्दी आपके पकड़ में आना शुरू हो जाएगा। आगे जरा देखिएगा, In a triangle PQR, एक triangle और है PQR, उसकी बात भी कर लेते हैं। PQR, PQ बराबर PR, ये आपके cgl में पूछा गया प्रश्न है 2019 में, ध्यान दीजिएगा। ये क्वेश्चन ऐसे कैसे एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। देखिए उसने क्या कहा, PQ और PR बराबर है, तो मैं ये समझता हूं कि इसमें भी ये दोनों जो हैं वो साइड्स बराबर है। अगर दोनों साइड्स बराबर हैं तो ये एंगल भी बराबर होंगे। एक आपको मैं बताना चाहता हूं कि इसका यह मतलब नहीं होगा कि ये थीटा और थीटा ही है। मैं अभी नहीं कह सकता इसको, क्यों नहीं कह सकता, हो सकता है इसमें ये 70 हो, अगर ये 70 हो तो 110 बचेगा और ये 55 55 हो सकता है, और इसमें हो सकता है ये 80 हो तो 100 बचेगा तो 50 50 हो सकता है। तो ये बराबर है, इसका ये मतलब नहीं है। इसके लिए मुझे ए और डी पी की जानकारी चाहिए। आगे क्या बोला गया, if angle A equal to P, angle A और एंगल पी बराबर है, क्या इस बात से यह साबित नहीं हो गया कि ये दोनों triangle सिमिलर है? ये दोनों ट्रायंगल्स क्यों सिमिलर है? एंगल ए और एंगल पी जितना भी हो, अगर ये 70 है तो ये 70 है, तो 110 ही बचेगा, तो बराबर बटेगा। अगर मान लीजिए ये 80 है तो ये भी 80 है, तो 100 बचेगा, वो बराबर बटेगा। जितना ए है उतना ही पी भी है, तो बचेगा जितना वो बराबर बराबर बटेगा। तो इसका मतलब ये हुआ, अगर ये थीटा थीटा है तो ये भी थीटा थीटा ही होगा, और अगर मैं इसको फाई बोलना चाहूं तो इसको भी मैं क्या बोलूंगा, फाई बोलूंगा। अच्छा, इसने एक परपेंडिकुलर और बोला है, PS is perpendicular to QR, PS QR पर PS, यहां पर एक PS perpendicular भी है, तो ये 90 डिग्री है। आगे क्या बोला गया इसने, एरिया ऑफ triangle ABC और triangle PQR 36 और 81 है। आपको पता है ये एरिया है तो रूट कर लीजिए, 36 का रूट 6 और 81 का 9। तो आपको बहुत अच्छे से पता है कि इन दोनों ही ट्रायंगल्स में अगर ये दोनों ट्रायंगल्स सिमिलर साबित हो चुके हैं तो सारी चीजें इसी प्रपोर्शन में आएगी। अगर मीडियन आएंगे तो भी इसी प्रपोर्शन में आएंगे। कैसे, 6 और 9, और 6 और 9 की अगर बात की जाए तो 6 और 9 को और काट सकते हो 3 से, तो 2 और 3 बोल सकते हैं, 2 और क्या बोल सकते हैं, 3 बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हैं, सिंपलेस्ट रेशियो। अब इसने पूछा क्या, जरा देखिए, PS plus AD, PS minus AD। अब PS इसका परपेंडिकुलर है और AD इसका परपेंडिकुलर है। आपको पता है कि दोनों के जो क्षेत्रफल है उनका अनुपात 2 और 3 रहेगा। क्या रहेगा, 2 और 3 रहेगा। तो आपको मालूम है कि अगर ऐसा है, देखो क्षेत्रफल तो इस अनुपात में है, वेरी सॉरी, क्षेत्रफल तो इस अनुपात में है, इनकी केवल क्षेत्रफल के अलावा बाकी सारी चीजें सेम अनुपात में चलती है, अनुपातिक रूप से, और क्षेत्रफल दिया है तो आपको उसको रूट करना होता है। तो 6 और 9 जिसको मैंने 2 और 3 कहा, तो अगर ये वाली जो परपेंडिकुलर है वो 2 है तो ये वाला 3 है। तो इसने क्या बोला, PS में AD जोड़ना है, तो एक बार 3 में 2 जोड़िएगा और एक बार PS में से AD घटाना है, तो 3 में से 2 घटाइएगा 1, तो 5/1, तो अनुपात 5 ही रहने वाला है। Option number C is the right answer. क्या बात को समझ पा रहे? That's easy job. अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है तो हर काम आसान ही होता है। प्रश्न संख्या 70 पर आते हैं। 70 नंबर क्वेश्चन, triangle ABC में D और E AC और BC के बिंदु हैं और DE parallel है AB के। जरा ध्यान दीजिएगा सब लोग, एक triangle बनाया ABC, सब अटेंशन दीजिएगा, ABC, ये मैंने triangle बनाया, D और E AC और BC पर है, इस बार थोड़ा ध्यान देना है, AC और BC पर है और इस तरह से कि ये पैरेलल भी है। तो D तो है AC पर, D तो है कहीं ना कहीं AC पर, और E जो है वो है BC पर, E जो है वो है BC पर, और इस तरह से कि ये DE parallel है AB के, तो DE ये जो आप बनाएंगे DE ये पैरेलल है AB के, तो मैं ये समझता हूं कि ये दोनों पैरेलल lines हैं, और अगर ये दोनों पैरेलल lines हैं तो AD और DC में जो अनुपात होगा वही BE और EC में भी होना चाहिए, क्योंकि अगर दो पैरेलल lines हैं तो ऐसी बात ही बनती है। आगे बात करते हैं, आगे क्या बोल रहा है, F CE पर एक बिंदु है, CE पर कोई ना कोई एक बिंदु F और दिया है, आगे बात पढ़ते हैं उसको। F CE पर एक बिंदु है, जैसे कि यहां DF और AE parallel हो जाएंगे, तो AE तो मैं मिलाऊं एक बार पहले, तो AE को अगर हम मिलाएं तो ध्यान दीजिएगा, ये A और E को मैंने मिलाया, A और E साथ में पैरेलल क्या है, DF, तो DF अभी इसने बोला था ना F, F CE पर एक बिंदु है, तो आप यहां पर बना दीजिए इसको F, क्योंकि इसने बोला भी है कि ये EC CE पर एक बिंदु है F, और इस तरह से है ताकि DF और AE, DF और AE जो है वो पैरेलल है। तो मैं समझता हूं ये AE और DF आपस में क्या है बताइए, पैरेलल है। क्या बात को समझ पा रहे हैं? ये प्रश्न आपके cgl में 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है।
पता नहीं प्री में या मेंस में किसी में आया, लेकिन ये क्वेश्चन आपके cgl 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। एज it is same की सेम हूबहू क्वेश्चन आया हुआ है। अब आगे इंफॉर्मेशन क्या है, आपको इतना तो समझ में आ ही रहा है कि यहां पर similarity अप्लाई होती नजर आ रही है। अब इंफॉर्मेशन क्या है और पूछा क्या है, उसने पूछा क्या है, मेरी नजर उस पर ज्यादा है। बीसी पूछा है इसने, इसे पूरा ही पूछ लिया ये बीसी, कोई बात नहीं, बीसी निकाल लेंगे। अब इसने दिया क्या है वो देखो, सीई 6 सेंटीमीटर है, ये सीई जो है, ये वाला जो सीई है ये 6 सेंटीमीटर है, ये 6 सेंटीमीटर है, और सीएफ 2.5 सेंटीमीटर है। सीएफ, ये जो सीएफ है ये क्या है, 2.5 सेंटीमीटर है, 2.5 सेंटीमीटर है। बस इतनी इंफॉर्मेशन है। अच्छा एक बात बताओ मेरे को, ये अगर मैं इतनी बात करता हूं क्योंकि ये अवेलेबल है और ये पूरा अवेलेबल है, भाई सीई तो है पूरा 6 और ये दो पैरेलल lines यहां जा रही है, तो मैं अगर बात करूं तो इसका अपन फायदा उठा सकते हैं। ये 2.5 है तो ये 3.5 होना चाहिए, क्योंकि सीई तो 6 है पूरा, ये 2.5 है तो 3.5 बचेगा। तो मुझे आप एक बात बताइए, अगर मैं सिर्फ आपसे इस triangle की बात करता हूं, सिर्फ इस triangle की जो मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूं AEC, और यहां पर मैं बनाता हूं ये DF, तो यहां पर ये 2.5 है और ये 3.5 है। अगर मैं आनुपातिक रूप से समझाने की कोशिश करूं तो ये 5 है और ये 7 है, यानी ये दोनों चीजें 7:5 में है। ये पैरेलल लाइन से कौन कौन सी, AE और DF। अगर AE और DF parallel line से और ये triangle मैंने बना दिया देखो आपके सामने AEC, तो अगर ये पैरेलल लाइन से तो फिर ये जो 7:5 है तो ये भी 7:5 होना चाहिए, यानी कि ये भी 7 अनुपात क्या होना चाहिए, 5 होना चाहिए। ये triangle मैंने बनाने की कोशिश की। अब इंटरेस्टिंगली अगर मैं बात करूं आपसे, ये तो ठीक है 7:5 होना चाहिए, लेकिन उसको मतलब किससे बताइए, पूरे इस BC से, क्योंकि सवाल पूछा गया BC के लिए। अगर सवाल पूछा गया BC के लिए तो मैं आपसे ये सवाल पूछता हूं कि अब अगर मैं ये पूरा triangle ले लूं ABC, अगर मैं पूरा triangle ले लूं ABC पूरा की पूरा, तो जरा देखिए AB जो है वो पैरेलल नजर आ रहा है DE के, AB जो है वो पैरेलल नजर आ रहा है DE के, तो इसका मतलब ये हुआ पूरा AC भी मैंने ले लिया। अगर ये 7:5 है तो ये वाला हिस्सा भी 7 अनुपात किसमें होना चाहिए, 5 में होना चाहिए।
और ये 7:5 में है, तो ये 5 पूरा इंफॉर्मेशन 6 के बराबर है। अब यहां तो स्पेस कम है, इधर लिख देते हैं, ये 5 जो है वो 6 के बराबर है, तो 1 किसके बराबर है, 6/5 के बराबर है। तो यहां पर 7 चाहिए ये वाला हिस्सा, तो 7 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 7 6 42/5 यानी कि 8.4। तो ये वाला जो हिस्सा था वो 8.4 आ गया। और इसने आपसे क्या पूछा, इसने पूछा आपसे बीसी पूरा, तो ये तो पूरा पहले ही मुझे 6 मालूम है, तो 6 + 8 14.4, option number A is the right answer. क्या मेरी बात को आप समझ पा रहे हैं? यहां पर अगर आप similarity अप्लाई करते हैं, बार बार कोशिश कीजिए, अब मैं इसकी बहुत डेप्थ में बार बार जाऊं तो अच्छा नहीं है, क्योंकि क्वेश्चंस के लिए मैं आपको कई बार बारीक बात बता चुका हूं। यहां मैंने पहले बताया, आप इस triangle में देखिए, ये दोनों पैरेलल lines हैं और ये रेशो 7 और 5 में दिख रहा है, तो ये भी 7 और 5 में दिखना है। अब ये 7 और 5 मुझे मिल गया, तो अब बड़ा triangle देखिए, इसमें 7 और 5, तो ये भी 7 और 5 होगा, और ये 5 मुझे पता है, तो ये 7 मैंने निकाल लिया और अब इसको जोड़ा तो बीसी निकल कर आ गया। क्वेश्चन 71 पर आते हैं हम लोग। ABCD is a trapezium in which AB parallel है DC के। ध्यान दीजिएगा क्या इंफॉर्मेशन है। ABCD एक ट्रेपेजियम बनाते हैं हम लोग, ABCD, और इंफॉर्मेशन ये है कि AB जो है वो पैरेलल है DC के, यानी कि ये पैरेलल है, और पैरेलल होने पर ही हम लोग similarity की प्रॉपर्टीज लगा पाते हैं, ये आपको बहुत अच्छे से मालूम है। आगे देखो क्या इंफॉर्मेशन है, and its diagonals intersect at P। अगर मैं डायगोनल्स बनाने की बात करूं तो ये दोनों डायगोनल जो हैं वो इंटरसेक्ट करते हैं कहां पर बताइए, पॉइंट P पर करते हैं। आपको कितनी ही बार मैंने बता दिया होगा कि अगर दो पैरेलल lines हैं और अगर आप एक ट्रांसवर्सल बीच में खींचते हैं तो ये ऊपर वाला जो ये वाला triangle है और ये वाला triangle है, ये दोनों आपको सिमिलर नजर आ रहे हैं, क्योंकि सिमिलर नजर आए बिना तो काम नहीं चलेगा। थोड़ा सा प्रयास ये करना है कि एग्जाम में एक एक चीज पढ़नी नहीं है, काम की चीज देखनी है। ये तो क्या है, क्लास में मुझे सिखाने के लिए हर चीज बताना जरूरी होता है। एक बात बताइए, क्या ये वर्टिकली अपोजिट angles हैं? अगर ये वर्टिकली अपोजिट angles हैं तो दोनों बराबर होने चाहिए, दोनों बराबर होने चाहिए। अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। ये पैरेलल लाइन से और ये ट्रांसवर्सल है, तो ये आपके जो एंगल है वो ऑल्टरनेट angles हैं। ऑल्टरनेट का मतलब है अगर ये फाई है तो ये भी फाई है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और ये भी क्या होंगे बताइए, आपके ऑल्टरनेट angles हैं। यहां पर अगर ये बीटा है तो ये भी क्या है बताइए, बीटा है। इस triangle में अगर मैं यहां बात करता हूं इस triangle के बारे में जिसका नाम है APB, ये सिमिलर है किसके बताइए, CPD के। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं? ये दोनों triangle आपस में सिमिलर ट्रायंगल्स नजर आ रहे हैं, दोनों में थीटा भी नजर आ रहा है, दोनों में फाई भी नजर आ रहा है, दोनों में बीटा भी नजर आ रहा है। और ये दोनों अगर सिमिलर हैं तो इनकी कॉरस्पॉन्डिंग जितनी भी लेंथ्स हो, जिस चीज की भी लेंथ हो, लेंथ मीडियन की हो सकती है, लेंथ एंगल बाइसेक्टर की हो सकती है, लेंथ एल्टीट्यूड की हो सकती है, साइड्स की हो सकती है, इन रेडियस, सरकम रेडियस, जो दिल करे सारी लेंथ, इवन पैरामीटर में लेंथ का सम भी आनुपातिक रूप से एक समान होगा। किसमें एक समान होगा? उन दो ट्रायंगल्स में जो दोनों ट्रायंगल्स आपस में सिमिलर ट्रायंगल्स हैं। अब सवाल क्या पूछा उस पर चलते हैं अपन। लेंथ ऑफ डीबी, ये एक स्मार्ट काम होना चाहिए कि हमारी नजर उस पर रहे कि पूछा क्या है। डीबी, डीबी का मतलब है ये डायगोनल चाहिए उसको, डीबी का मतलब ये पूरा डायगोनल चाहिए उसको। और ये पूरा डायगोनल कैसे निकल कर आएगा? देखिए ये डायगोनल निकलने के लिए कहीं ना कहीं प्रॉपर्टीज मुझे इन दोनों triangle से ही similarity में लगानी पड़ेगी। अब सारे बच्चे ध्यान देंगे क्या क्या इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। अगर मैं यहां बात करूं तो समझने की कोशिश कीजिएगा, अटेंशन दीजिएगा। जो इंफॉर्मेशन है उसमें मेरे पास एपी अवेलेबल है, एपी ये अवेलेबल है, आगे पीसी भी अवेलेबल है, आगे बीपी अवेलेबल है और उसके आगे पीडी भी अवेलेबल है। यानी कि जो डायगोनल है वो दोनों डायगोनल अगर यहां पर पी पर इंटरसेक्ट करते हैं तो इसके दो हिस्से और ये दो हिस्से, चारों हिस्से अवेलेबल है। तो हम कंपैरिजन कैसे कर सकते हैं? आप सारे लोग अटेंशन दीजिएगा। यानी कि मुझे ए इस triangle में, इस APB में मेरे को AB नहीं मालूम, लेकिन मुझे AP भी मालूम है और PB भी मालूम है। इस triangle DPC में मुझे DC नहीं मालूम, लेकिन मुझे DP भी मालूम है और PB भी मालूम है। अगर मुझे ये नहीं मालूम तो इसका मतलब मुझे थीटा के सामने नहीं मालूम, इसका मतलब मुझे थीटा के सामने नहीं मालूम, तो इसका मतलब मुझे फाई के सामने मालूम है, इसका मतलब मुझे बीटा के सामने मालूम है। तो मैं बहुत आसानी से कंपैरिजन कर सकता हूं। बस आपको मैंने यही बोला, बार बार सीक्वेंस को मत तोड़िएगा। ये 71 नंबर प्रश्न है, आज मैं 75 तक लूंगा और अभी 2-3 क्वेश्चंस और बहुत शानदार लेने वाला हूं, समझ लीजिएगा। तो अभी ये जो क्लास है ये करीब करीब अभी 15 मिनट और चलने वाली है, आप सुनिए समझिए, आपको फायदा मिलेगा। इधर देखिए जरा, अगर मैं बात करूं आपसे, अगर आप इसको उठाते हैं तो हर बार इसी को पहले उठाना ही, मैं बार बार समझा रहा हूं। अगर मैं यहां स्पेस यहां लिख लेता हूं तो देखिए इस थीटा के सामने तो मेरे को कोई मतलब नहीं है, लेकिन बाकी मुझे मिल जाएगा। कोई भी उठा लो जो मर्जी हो। जैसे मैं बीटा के सामने उठाता हूं तो बीटा के सामने मुझे क्या मिलेगा, एक बार मैं लिखता हूं पीबी। अब पीबी लिखने की जगह मैं उस पीबी की इंफॉर्मेशन देखो, सबसे पहले एपी दिख रहा है, वहां पर एपी दिख रहा है, इसका मतलब एपी ये दिख रहा है तो फाई के सामने दिया है। कोई बात नहीं, फाई पहले लेते ताकि इंफॉर्मेशन ऐसे कैसे सीक्वेंस में आ जाए, ढूंढनी नहीं पड़े। इस फाई के सामने क्या बताओ, एपी। और फिर मैं आपको एक बात और बताऊंगा, थियोरेटिकल तो अभी बता देता हूं। होना यही है कि ये एपी मल्टीप्लाई एपी बटा पीसी आएगा और इसको इससे डिवाइड करेंगे, लेकिन क्यों आएगा वो समझने की जरूरत है। आप ऐसा समझ जाओगे तो आपको एंगल ही देखना नहीं पड़ेगा बार बार, लेकिन ये स्पेशल केस में ही हो पाएगा, इसलिए समझने की जरूरत है, रटने की नहीं। जरा देखिए, इस फाई के सामने बात करूं तो एपी नजर आ रहा है और इस फाई के सामने तो बाकी पार्ट नजर आ रहा है। तो एपी कितना आपके पास में 3x - 1, और ये जो आपका इस फाई के सामने पीसी है वो कितना है 5x minus क्या बताइए 3। अब मैं अगर इस बीटा के सामने बात करूं तो इस बीटा के सामने क्या है बीपी, और वो है 2x plus 1, 2x plus 1। और यहां मैं अगर इस बीटा के सामने बात करूं तो पीडी है जो 6x minus 5 है। आप मुझे इतना सा बता दीजिएगा कि इसमें, इस इक्वेशन में केवल एक ही तो वेरिएबल अवेलेबल है। हालांकि जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो ये स्क्वायर में चला जाएगा, क्वाड्रेटिक बन जाएगी, लेकिन क्या हम इसको सॉल्व करके x की वैल्यू निकाल सकते हैं? अगर x की वैल्यू निकल गई तो उसको क्या चाहिए, db। तो db में यह भी पता है हमारे को, यह भी पता है हमारे को, भाई db में क्या है, dp ये भी पता है और अगला वाला भी पता है मेरे को, है कि नहीं, पीछे वाला dp भी पता है और p ये bp भी पता है, तो ये दोनों को जोड़कर मैं निकाल सकता हूं। ये आपका होमवर्क है, थोड़ा सा काम आप भी करें ताकि टाइम थोड़ा क्लास का सेव हो। इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई करके क्वाड्रेटिक बनेगी और फिर देखिए उसमें क्या आंसर आता है और आप कमेंट करके मुझे बताइए इसका आंसर क्या होगा। समझ आप पा रहे हैं, ये आपके cgl 2019 में ही पूछा हुआ प्रश्न है। क्वेश्चन संख्या 72 पर आते हैं, 72 नंबर प्रश्न। triangle एबीसी और triangle PQR समरूप है, तो ये दोनों सिमिलर है। ये इसने कह दिया हमारे को कि ये दोनों triangle सिमिलर है। आपको मैंने कई बार बोला अगर सिमिलर हो तो एबी को कंपेयर करेंगे PQ से, BC को कंपेयर करेंगे QR से और AC को कंपेयर करेंगे PR से, बिना कुछ किए। The area of triangle ABC is 196 area and the area of PQR is 361। ये 14 का स्क्वायर, ये 19 का स्क्वायर है, तो यानी कि दोनों का रूट कर लूं मैं, भाई 196 और 361 इन दोनों का रूट करें तो क्या मिलेगा 14:19, यानी कि triangle ABC और triangle PQR में हर कोरस्पॉन्डिंग लेंथ, जितनी भी संगत जितनी भी लंबाइयां हैं जिस भी चीज की है, वो हमेशा क्या मिलेगी आपको 14:19 में मिलेगी। If the altitude of ABC, ये छोटा वाला 10 सेंटीमीटर है, then the corresponding altitude of PQR is, कितना ज्यादा आसान प्रश्न है ये, 10 किसमें है सेंटीमीटर में, तो ये कितना होना चाहिए आप मुझे बताइए। हर चीज 14:19 में, दो नजरिए हैं देखने के। पहला, ये 10 मुझे पता है जिसकी वैल्यू 14 है, तो 10 वैल्यू किसकी है बताइए 14 की, तो 1 की वैल्यू आ गई और वैल्यू चाहिए 19 की, तो मल्टीप्लाई करें, 2 से काटें 5 और 7, 95/7, 1 21 4 7 13 4 7 13 13 4 7। Option number A, option number A is the right answer. Angle number 2 जो मैं करता हूं वो मैं क्या करता हूं जरा देखो, इससे क्या फर्क पड़ता है। ये क्या बोलता है, रेशो का नियम क्या बोलता है, LHS बराबर RHS। ये चीजें 14:19 में, तो ये 10 और ये समथिंग आएगी, तो ये भी 14:19 में होनी चाहिए। तो इसको मैं यूं भी देख सकता हूं और मैं इसको यूं भी देख सकता हूं। जरा इन दोनों को देखना, तो 14 और 10 की बात करें तो ये दोनों कैसे दिख रहे हैं, 7 और 5 में, तो फिर ये भी 7 और 5 में होने चाहिए। तो ये जो है वो 7 है और मुझे 5 चाहिए, तो 7 से डिवाइड करूं तो 1 आ जाएगा और 5 से मल्टीप्लाई करूं तो 5 आएगा, तो भी 95/7 ही आने वाला है, आंसर तो वही आने वाला है, लेकिन एंगल का फर्क पड़ता है। उम्मीद है समझ पा रहे। आसान सा प्रश्न है, आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। 73 पर आते हैं, cgl 2019 का आया हुआ प्रश्न, ssc cgl 2019 pre, एक बढ़िया प्रश्न, जरा बोर्ड पे देखिएगा। triangle ADC ऐसा ही दिया था एग्जाम में, ABC नहीं दिया था, ADE दिया था, तो हमें भी ADE ही चाहिए। समझने की कोशिश कीजिएगा, ADC, ADE नहीं है, ADC है, ADC, B नहीं है यहां पर, B की जगह D दिया है, जाने दो। E और B क्रमशः भुजा AD और AC पर बिंदु इस प्रकार है। एक तो AD पर तो है E कहीं बीच में, कहां है पता नहीं, और B जो है वो AC पर है, B कहां पर पता नहीं। अच्छा, बिंदु इस प्रकार है कि दो एंगल बराबर बता रहा है, ABE और ADC, और ये आगे लेंथ दे रहा है तो ये लेंथ ही पूछ रहा है। अच्छा चलो एक बार जरा देखिए, ABE ABE के लिए तो मुझे ये लाइन मिलानी पड़ेगी, ABE के लिए मुझे ये लाइन मिलानी पड़ेगी। मैं आपसे एक बहुत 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 जरूरी बात पूछना चाहता हूं, सारे के सारे स्टूडेंट्स ध्यान देंगे। मेरी नजर में यह एक बहुत ही बढ़िया प्रश्न है आपको एक कॉन्सेप्ट सिखाने के लिए। मैं आपसे यह पूछना चाहता हूं कि ये जो ई और बी यहां मिलाया मैंने, ये ई और बी मैंने मिलाया, तो क्या अभी इस हालातों में आप सोचिएगा, समझिएगा, मेरी सवाल सुनने के बाद पॉज करके जवाब ढूंढिएगा, क्या आप इसको मिड पॉइंट थ्योरम बोल सकते हैं? ये तो सवाल सरल था, अगले सवाल पूछूंगा वो इंपॉर्टेंट होगा। ये मिड पॉइंट तो नहीं दिख रहा, क्यों? क्योंकि इसने खुद ने ही नहीं बोला, इसने तो बोला ए डी पर कहीं है, ए सी पर कहीं है, तो मिड पॉइंट तो नहीं है, ये तो मैं ही बोल रहा हूं। मेरा असली सवाल ये है, ये मिड पॉइंट थ्योरम नहीं है। सुनो सुनो सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। क्या यहां पर बीपीटी थ्योरम लगेगा? क्या यहां पर थेल्स थ्योरम लगेगा? मुझे बताइएगा, क्या यहां पर थेल्स या बीपीटी बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम लगेगा? लोग अक्सर क्या देखते हैं कि या तो मिड पॉइंट लगा देंगे, नहीं तो थेल्स थ्योरम लगा देंगे, ऐसे पैटर्न में। एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, मैंने तो बनाया नहीं। पॉज करो, अपने आप से सवाल ढूंढो। अब जरा मेरी बात सुनो, यहां पर ना तो थेल्स थ्योरम लगने वाला यानी बीपीटी नहीं लगेगा और ना मिड पॉइंट लगने वाला। क्यों नहीं लगने वाला? क्योंकि इस प्रश्न में कहीं पर भी मैंने पूरा अच्छे से देख लिया इसको, मेरे को कहीं पर भी यह नहीं मालूम चल रहा कि ये EB और ये DC parallel है। जब मुझे ये नहीं पता चल रहा पैरेलल है, अगर मैं यहां पर बीपीटी थ्योरम लगाता हूं तो ये ई और बी यहां भी हो सकते थे, ऊपर भी हो सकते थे, ये AD के बीच में कहीं भी होते और ये AC के बीच में कहीं भी होता, लेकिन ये दोनों पैरेलल अगर होते तो ही मैं बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम लगा सकता हूं। अगर पैरेलल है तो मैं लगा सकता हूं, या पैरेलल नहीं मिड पॉइंट बोलता तो मैं समझ जाता कि पैरेलल है, तो मैं नहीं कर पाऊंगा। ना मैं बीपीटी लगा सकता हूं और ना मैं मिड पॉइंट लगा सकता हूं। इतनी कहानी क्यों बोल रहा हूं? ताकि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो। तो मैं कैसे करूंगा इसको? मैं इसको केवल similarity से कर सकता हूं। किससे कर सकता हूं? केवल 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 और केवल similarity से। कुछ इंफॉर्मेशन आगे मिल रही है। देखो ABE, ABE का मतलब है ये वाला एंगल, ये वाला एंगल किसके बराबर है? ADC के, ADC के। ABE अगर ये वाला थीटा है, ABE theta है, तो ADC भी क्या है बताइए? थीटा है। ऐसा वो कहना चाहता है। काम समाप्त हो चुका। ये तो आपको पता ही है दोनों ट्रायंगल्स में, कौन कौन से ट्रायंगल्स में, पहला triangle कौन सा है आपका? AEB, सिमिलर है triangle किससे बताइए, ADC के। यहां पर ADC है, ये छोटा वाला और बड़ा वाला दोनों ट्रायंगल्स, स्मॉल और बिगर triangle दोनों सिमिलर हैं, साफ साफ नजर आ रहा है। क्यों? क्योंकि दोनों में एक एंगल तो ये बराबर हो गया और ए दोनों में कॉमन है तो दो एंगल बराबर हो गए, और जहां दो एंगल बराबर हो गए काम समाप्त हुआ। आगे बात करते हैं, आगे क्या बोला है। आगे मैं आपको यह बोलना चाहता हूं सिर्फ कि जो तीसरा एंगल बच गया, अगर मैं इसको फाई बोलूं तो इसको भी फाई बोलना चाहिए, क्योंकि तीसरा तो बराबर ही होगा ना भाई। तो ये इसमें similarity अप्लाई हो रही है। अब इसने पूछा क्या आखिरी में, AB plus DE, AB ये और DE आधा आधा पूछा है, ये चाहिए उसको और ये चाहिए उसको, इन दोनों का सम चाहिए। इंफॉर्मेशन क्या दी है वो जरा देखते हैं अपन। AE 6 centimetre है, AE ये वाला पार्ट 6 सेंटीमीटर है, ठीक है, चलने दो, आराम से हम similarity लगा पाएंगे। अगर आपको रेशो मालूम चल जाता है तो काम खत्म। कोई भी एक ऐसा एंगल, कोई भी एक ऐसा एंगल जो दोनों ट्रायंगल्स में सिमिलर है और उसके सामने की इंफॉर्मेशन अवेलेबल है तो रेशो मालूम चल जाएगा, और रेशो मालूम चल गया तो काम खत्म। AE तो 6 सेंटीमीटर है, BC ये BC 2 centimetre है, जो मिलता जा रहा है आप करते जाओ। BE 3 centimetre है, BE ये 3 सेंटीमीटर है, CD 5 centimetre है, ये 5 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो काम वैसे काम समाप्त हो चुका, बहुत आसान प्रश्न बन गया ये। इसने जो ये इंफॉर्मेशन दे दी ना, इससे हमारे को रेशो मिल गया 3:5। कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशो मिल गया 3:5। कैसे मिल गया? देखो दोनों में, देखो अगर मैं आपको समझाऊं तो फाई के सामने मेरे को अवेलेबल नहीं है, यहां भी अवेलेबल नहीं है पूरा, तो मैं फाई के सामने नहीं निकाल सकता। इस थीटा के सामने पूरा अवेलेबल नहीं है, इतना ही है, इतना नहीं मिल रहा, और थीटा के सामने यहां मिल रहा है, तो उससे कोई फायदा नहीं हुआ, दोनों में मिलना चाहिए, रेशो नहीं मिलता। लेकिन दोनों में एंगल ए कॉमन है और एंगल ए के सामने ये 3 है और एंगल ए के सामने ये 5 है, तो ये मुझे समझ में आ गया कि ये 3 और ये 5 है, तो ये पूरा की पूरी कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स 3:5 में नहीं 3:2 में होगी। ध्यान देना, मेरे से भी गलती होगी लिखने में, समझना, क्योंकि ये 3 और 2 5 बनता है मिला करके। Are you getting my point? अरे भाई हम जो बात करते हैं बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम, यहां पर ध्यान से समझिए, मैं ऐसे नहीं बता रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं एंगल के हिसाब से। एंगल के हिसाब से क्यों बता रहा हूं? क्योंकि एंगल ए के सामने 3 और एंगल ए के सामने 5, और ये similarity से हम कर रहे हैं इसको। किससे कर रहे हैं? similarity से। अगर ये वाली एंगल के सामने 3 और 5 है तो बाकी दोनों angles के सामने भी बाकी दोनों angles के सामने भी क्या बनेगा बताइए, 3 और क्या बनेगा बताइए, 5 बनेगा। अब ये 3 और 2 मैंने कैसे बोला वो जरा समझने की कोशिश करें। यहां 3 और 2 का मेरा मतलब यह था, जो मैंने अभी बताने में बहुत बारीक बात है, समझने की कोशिश करना वरना गलती हो जाएगी। ये 3 और 2, अभी क्या हुआ, आदत ऐसी पड़ी हुई है, देखो मेरे से गलती हुई है और मेरे को आपको सिखाने के लिए बताना चाहिए कि कैसी गलती हुई है। अक्सर क्या होता है, ऐसा पैटर्न जब दिखता है तो हमारे को हमेशा क्या दिखता है कि ये प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम लग रही है। तो ये 3 है और ये 5 है, और ये हमेशा क्या होता है, ये 3 और 5 कैसे होते हैं, 3 और 2 बनने से, क्योंकि 3 और 2 तो टोटल 5 होता है, तब जाकर ये 5 बनता है। लेकिन इसमें मैं एंगल की बात कर रहा हूं, क्योंकि यहां पर बीपीटी थ्योरम तो लगा ही नहीं, यहां पर कोई थ्योरम तो लग ही नहीं रहा, सिर्फ similarity से काम हो रहा है। तो इसके सामने 3 तो इसके सामने 5, तो बस यही चलेगा। अब देखो थीटा के सामने कितना है, 6, इसमें जो जो होगा वो 3 का अनुपात होगा और इसमें जो जो होगा वो 5 का होगा। तो ये 3 और 2 नहीं, 3 और 5 ही सही है, 3 और 5 समझने की कोशिश कीजिए। इसके सामने थीटा के सामने 6 है तो रेशो में 1 का मतलब 2 है, तो इस थीटा के सामने जो होगा, अगर ये 3 का मतलब 6 है तो 5 का मतलब 10 होना चाहिए, और 5 का मतलब 10 होना चाहिए, तो 10 में से 2 तो ये रहा, 8 ये होना चाहिए। क्या मेरी बात को समझ पा रहे हैं? समटाइम्स देखो इंसान ही तो है, एक टीचर भी तो इंसान होता है, लैक ऑफ कंसंट्रेशन कई बार हो जाता है, और अक्सर वहां गलती ज्यादा होती है जो बहुत कॉमनली काम करते हैं। अब कॉमनली दिखता है तो मुझसे भी गलती हुई। एक्चुअल में ये 3 और 2 नहीं, 3 और 5 ही बनेगा, क्योंकि यहां पर थियरम नहीं, केवल similarity से काम हो रहा है। अच्छा, अब जरा मेरे साथ चलिए फाई के सामने बात करते हैं। इस फाई के सामने अभी तक तो नहीं पता था, अब पता लग गया। इस फाई के सामने 8 है, इस फाई के सामने 8 है, और ये 8 जो है रेशो में 3 के बराबर है, रेशो में 3 के बराबर है 8। और ये जो फाई के सामने 8 है तो इस फाई के सामने क्या होना चाहिए, तो इस फाई के सामने की बात करूं तो ये पूरा क्या होना चाहिए, जरा ध्यान दीजिएगा। अगर 3 का मतलब 8 है तो एक रेशो का मतलब क्या है, 8/3, लेकिन मेरे को तो रेशो में 5 चाहिए, तो 5 से मैं मल्टीप्लाई करता हूं, यानी कि 40/3, इसको मैं कहूंगा 13 सही 1/3, तो ये पूरा की पूरा 13 1/3 सेंटीमीटर है। लेकिन मुझसे क्या पूछा था, मुझसे पूछा था AB, तो AB तो हो गया 8, AB तो हो गया 8, और मुझसे पूछा था DE, तो DE मेरे को ये पूरा पता लगा है 13 से 1/3, उसमें 6 ये चला गया, तो ये जो बचा वो 7 1/3 बचा, और इसमें मैं 7 1/3 जोड़ देता हूं तो 15 1/3 आता है। एक तरीका मैं आपको और बताता हूं अभी, 46/3 हो जाएगा ये। दूसरा तरीका सुनिए जरा ध्यान से, आप ऐसा भी कर सकते थे, इसकी जगह आप एक काम और कर सकते थे। वो क्या कर सकते थे कि आपको यह तो पता था ही कि 3/5 होता है, आप सीधा क्या करते, सुनना मेरी बात को ढंग से, आप इस जैसे थीटा के सामने लिया तो आप थीटा के सामने क्या लेते, क्योंकि आपको यह पता है 6 दिया है तो आप लेते 6 बटा डिवाइड, इस थीटा के सामने क्या लेते आप, आपको यह तो पता ही है 2, तो 2 प्लस AB हो गया। 5 के सामने आपको पता नहीं क्या है तो आप क्या करते, 5 के सामने AB, फिर आप इस 5 के सामने क्या करते, चूंकि ये पता है तो 6 प्लस क्या बताइए DE, और बराबर क्या करते वही 3/5, क्योंकि रेशियो तो वही है, और इनको सॉल्व करके भी निकाल सकते थे। बट मेरे को लगता है जिस स्टूडेंट का कैलकुलेशन पार्ट थोड़ा बहुत भी ठीक ठाक है वो काहे को इन इक्वेशंस के तामझाम में फंसेगा, वो ऐसे ही कर लेगा इसको। तो ये 3 और 5 है, तो ये बाकी सारी कहानी भी 3 और 5 में होनी चाहिए। बहुत ही जल्दी से एक बार दोबारा देखिएगा वेरी क्विकली, आपके 2019 में पूछा गया प्रश्न है। इसने जो इंफॉर्मेशन दी वो क्या क्या दी, एक तो इसने BC दिया था 2, ये एक AE दिया था ये वाला 6, और तीसरी इंफॉर्मेशन इसने दी थी BE 3, BE कहां है, ये रहा BE 3, ये भी दिया था और ये भी दिया था। तो हमने ये देखा कि ये 3:5 में, तो ये बाकी भी कॉरस्पॉन्डिंग 3:5 में चाहिए। तो थीटा के सामने ये हमें 6 दिया था, 3 का मतलब 6 है, तो थीटा के सामने 5 का मतलब 10 होना चाहिए। 10 में से 2 अवेलेबल दिया था तो ये 8 हमने निकाल लिया। 5 के सामने 8 दिया है, 8 का मतलब 3 है, तो मुझे इस 5 के सामने 5 चाहिए, तो 3 का मतलब 8 है, तो 1 का मतलब 8/3 है, तो 5 का मतलब 8/3 मल्टीप्लाई 5 यानी 40/3 यानी 13 से 1/3। 5 के सामने यानी कि पूरा की पूरा यानी AD, पूरा AD 13 से 1/3, बट मेरे को तो इतना ही चाहिए, तो इस AD में से 6 तो पता ही है मेरे को, तो इसमें से मैं 6 लेस करूंगा तो ये आ जाएगा। अब इसने मेरे से ये और ये टोटल पूछा है, तो 8 प्लस 7 1/3 15 1/3, जिसे 46/3 बोल सकते हैं। That will be the right answer. उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे। क्वेश्चन नंबर 74 पर चले आते हैं। देखो triangle ABC में DE parallel है BC के। अब ये पैरेलल है बोल दिया तो फिर हमारी बात खत्म हो गई। पैरेलल है चतुर्भुज D, ये चतुर्भुज तो यही है भाई, का क्षेत्रफल 595 स्क्वायर सेंटीमीटर है। ये 595 स्क्वायर सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर स्क्वायर। AD और DB, AD और DB का जो रेशो है वो 5/5:7 है। ये 5 और 7 है, आप जानते हैं। अगर आप triangle ADE की बात करें तो वो सिमिलर होगा triangle किसके बताइए, ABC के। लेकिन हमें यहां similarity से कोई फर्क ही नहीं पड़ता, हम तो एरिया की बात करते हैं। तो इसका एरिया आएगा 25 और इसका एरिया कितना आएगा 5 7 12 144। तो दोनों के एरिया में डिफरेंस जो आएगा वो आएगा 119।
और ये जो डिफरेंस आएगा 119, वही ये क्वाड्रिलेटरल है, क्योंकि ये वाला जो एरिया है वो तो है 25, 5 का स्क्वायर, और ये वाला कितना बताइए, 5 प्लस 7 12 का स्क्वायर 144, 144 में से 25 घटाइए तो 119, 119 की वैल्यू दी है 595, 19 5 95, 100 का 5 गुना दिख ही रहा है, तो एक की वैल्यू है 5। सवाल क्या पूछा, ADE का क्षेत्रफल, ADE का क्षेत्रफल रेशो में कितना है 25, एक का मतलब 5, तो 25 का मतलब 125, ऑप्शन नंबर सी। और अब आज का आखिरी सवाल, टुडेज लास्ट क्वेश्चन। चलिए प्रश्न संख्या 75 पर आते हैं। cgl 2019 में पूछा गया प्रश्न है आपको, इसने triangle ABC और EDF, ABC और EDF को सिमिलर बताया है, और एरिया जो बताया ABC और DEF का वो 1:4 में बताया। अगर एरिया 1:4 में है तो साइड 1:2 में हो गई, जो भी लेंथ है वो 1:2 में चलेंगी। एक जरूरी बात मैं आपको बताना चाहूंगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखो एरिया को ABC, ACB, BCA कैसे भी लिखा जा सकता है, ABC लिख दो चाहे ACB लिख दो, इससे मीनिंग पे फर्क ही नहीं पड़ता, ये समझने की कोशिश करो। लेकिन similarity में यहां पर उल्टा पुल्टा नहीं लिखा जा सकता। क्यों नहीं लिखा जा सकता? क्योंकि similarity में इसलिए लिखा जा सकता क्योंकि जो बात AB की होगी वो ED की होगी। अब EFD लिख दोगे तो मीनिंग जब बदल जाएगा, जो बात BC की होगी वो DF की होगी, और जो बात AC की होगी वो बात EF की होगी। समझ पा रहे होंगे। अब आपको AB दिया है, BC दिया और CA भी दिया है, तो DF किसके बराबर होगा? कितना आसान सा प्रश्न है, कुछ भी नहीं करना। जरा देखो यहां पर ABC triangle है, AB दिया है आपको 17 सेंटीमीटर, BC दिया है आपको 8 सेंटीमीटर, CA दिया है आपको 9 सेंटीमीटर, तो आपको DF अगला जो है, अच्छा वैसे ही काम हो जाता। देखो ये DF चाहिए ना, DF चाहिए तो आपको BC चाहिए, ये तो चाहिए, रेशो तो मिलेगा 1 और 2, इसकी जरूरत ही नहीं है, there is no need, मैंने ध्यान नहीं दिया, इंफॉर्मेशन सारी तो मिल रही है। आप देखो BC जो है और DF बराबर, DF चाहिए आपको तो आपको BC चाहिए, BC कितना है, BC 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 ये रहा 8 सेंटीमीटर, 1:2 16 आंसर आ जाएगा B, क्योंकि कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स कैसे होंगी। इसीलिए मैंने कहा कि ये जो चीजें हैं वो similarity में आपको ध्यान देने की जरूरत है। मेरी तरफ से similarity समाप्त होता है। अब कल हमारा जो सेशन होगा उसमें हम कॉन्ग्रुएंसी की बात करेंगे, वो छोटा चैप्टर है, काफी छोटा है similarity से, और उसके क्वेश्चंस लेंगे और धीरे धीरे आगे इस चीज को बढ़ाएंगे। मेरी तो आपसे यही बात करूं कि रिक्वेस्ट है आपके भले के लिए कि आप रेगुलरिटी में देखिए, और अगर आप सिर्फ वीडियो देखते हैं तो कोई फायदा ही नहीं होगा, आप नोट्स बनाइए। एक बार आप चाहे कितना भी समझ लीजिए, लेकिन उसके बाद सिर्फ आपके पास क्वेश्चन दिखना चाहिए, सिर्फ क्वेश्चन दिखना चाहिए।
आपको Devotion के टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ मिल जाएगी, उससे डाउनलोड कर लीजिए। केवल क्वेश्चंस क्वेश्चंस नजर आएंगे और फिर रफ पेपर लेकर, रफ कॉपी लेकर खुद से करने की कोशिश कीजिए। तब तक नहीं करेंगे ऐसा तो मजा नहीं आएगा। ये 75 सवाल हो चुके हैं लगभग geometry के हमने जो सोचे हैं, क्योंकि शुरू में थियरी ज्यादा है, अब क्वेश्चंस ज्यादा आएंगे, है ना। थियरी भी चलेगी लेकिन वो थोड़ा कम चलेगी। आप खूब अच्छे से तैयारी कीजिए। मेरी शुभकामनाएं तो आपके साथ हमेशा ही हैं। वीडियो और ये सेशन देखने के लिए thank you very much.